नमस्कार दोस्तों, Pro Trading Art में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग Pine Script में Strategy पार्ट में एक सिंपल सा एग्जांपल देखने वाले हैं, ठीक है ना, Strategy का। और इसे हम लोग यहाँ पर यह है Pro Trading Art three Black Crows and three white soldier, ठीक है ना, इसे हम लोग देखने वाले हैं। और ये इसे यहाँ पर हमने क्या लिखा है, एक एक कोड को हम लोग डिटेल में समझेंगे, ठीक है ना। तो इतने छोटे में तो ये देखने से रहा, तो चलिए इसे और एक एक पार्ट करके देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले अगर आप यहाँ पे चार्ट पे ऐड करते हो ना, तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। जैसे यहाँ पे देखिए लॉन्ग प्रॉफिट इसने बुक किया है, ठीक है ना। फिर यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड ले लिया, लेकिन यहाँ पे स्टॉप लॉस इसका ट्रिगर हुआ तो वहाँ पे फिर यह तो तुरंत इसने दूसरा ट्रेड ले लिया शॉर्ट ट्रेड के लिए, ठीक है। तो इन सभी पॉइंट को हम लोग चलिए देखते हैं और समझते हैं कि आखिर क्या है इसमें। तो देखिए जैसे उसे चार्ट पे ऐड करेगा ना, तो आपको कुछ इस तरह से Strategy यहाँ पे टे-, टेस्टर टैब होता है ना, इसमें आपको इस तरह से उसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। कितना प्रॉफिट हो रहा है टोटल, कितने ट्रेड लिए, परसेंट प्रॉफिटेबल रेट क्या है उसका, प्रॉफिट फैक्टर क्या है, मैक्स ड्रॉ डाउन क्या है, ठीक है ना। ये सारे डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। यही सब देखने के लिए तो हम एक्चुअल में Strategy बनाते हैं ना। सपोज अगर आप कोई भी इंडिकेटर यूज करते हो तो वहाँ पर आप ये सब चीज़ नहीं देख सकते हो। जैसे अभी मैं आपको जब बताऊंगा ना ये पूरा Strategy, तो उसमें देखिएगा कहीं बहुत सारे पॉइंट ऐसे हैं जिससे आप चेंज कर सकते हो। अगर आप उस पॉइंट को चेंज करेगा तो हो सकता है बहुत जगह यहाँ पे प्रॉफिट आपका बढ़ जाए और बहुत में आपको लॉस में दिखता दिख जाएगा, ठीक है ना। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि हम कोई भी इंडिकेटर आप यूज करते हो तो वो सभी सिंबल पे डिफरेंट काम करते हैं, ठीक है ना। तो जिसमें उससे हमें अच्छा प्रॉफिट मिल रहा होगा उसी पे हम लोग उसे यूज करेंगे। ये सब चीज़ हमें किससे पता चलेगा, तो सिर्फ और सिर्फ Strategy से पता चलेगा, इंडिकेटर से नहीं पता चलेगा, ठीक है ना। तो वो चीज़ मैं यहाँ पे आपको बनाना सिखाऊंगा। उसके बाद आप किसी भी इंडिकेटर को Strategy में इजीली कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है ना। तो चलिए आज का जो एग्जाम्पल है उसे समझते हैं, जिसमें हमारा पहला पार्ट ये रहा। तो इसमें हमने क्या किया है, सबसे पहले यहाँ पे वर्जन डिक्लेयर कर दिया, फिफ्थ वर्जन, और यहाँ पे डिक्लेरेशन स्टेटमेंट में हमें Strategy बनाना है तो हमने Strategy को मेंशन कर दिया और उसके कुछ पैरामीटर हैं जिसमें हमने आर्गूमेंट पास कर दिया। जैसे यहाँ पे पोजिशनल आर्गूमेंट के रूप में हमने सबसे पहले टाइटल पास किया और फिर यहाँ पर हमने शॉर्ट टाइटल पास कर दिया। ये दोनों पोजिशनल आर्गूमेंट के रूप में पास किया हमने। उसके बाद कीवर्ड आर्गूमेंट के रूप में हमने इतने सारे वैल्यू को पास किए, ठीक है ना। ओवरले इक्वल्स टू ट्रू कर दिया हमने। इनिशियल कैपिटल यानी स्टार्टिंग कैपिटल आपका कितना हुआ तो 500, ये डॉलर में मैंने पास किया है, ठीक है ना। यहाँ पे करेंसी मेंशन कर दिया है डॉलर का, ठीक है ना। अब कमीशन टाइप, कमीशन कैसा होगा तो परसेंटेज में हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। कमीशन वैल्यू कितना कमीशन लगेगा पर ट्रेड, तो यहाँ पे वो भी परसेंट में मेंशन कर दिया है, ठीक है ना। डिफॉल्ट क्वांटिटी टाइप क्या है तो कैश, यहाँ पे यानी इस ट्रेड के लिए हम लोग कैश वैल्यू के रूप में यूज करने वाले हैं, यानी जितना कैपिटल है तो 500 है तो हम लोग 500 यूज कर रहे हैं। ये सभी आप प्रॉपर्टीज टैब में, जब इंडिकेटर के प्रॉपर्टीज टैब में जाएगा ना तो वहाँ से सब चीज़ आप चेंज कर सकते हो। उसके बाद क्या है, डिफॉल्ट क्वांटिटी वैल्यू, डिफ़ॉल्ट क्वांटिटी वैल्यू कितना हमने यूज किया है, 500। और फिर क्या है, पैरामीटिंग। पैरामीटिंग क्या होता है, तो देखिए सपोज आप यहाँ से एक तरह से ये आपका इंडिकेटर है और यहाँ पे आपको एक लॉन्ग ट्रेड मिल गया, यहाँ पे आपने एक लॉन्ग ट्रेड ले लिया, ठीक है। लेकिन कुछ टाइम के बाद आपका दूसरा कंडीशन भी मैच होता है, फिर से, फिर से आपको लॉन्ग ट्रेड का एक और सिग्नल मिल जाता है। अग आपने यहाँ पे पहला लॉन्ग ट्रेड लिया था, इसका ना तो आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ, ना ये प्रॉफिट ट्रिगर हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, ये अभी ओपन ही है, ठीक है ना, यानी क्लोज नहीं हुआ है ये। और दूसरा आपको यहाँ पे सिग्नल मिल गया है। यहाँ पे आप क्या करना चाहते हो, दूसरा ट्रेड भी लेना चाहते हो या नहीं, ये डिपेंड करता है आपने पैरामीटर का नंबर कितना दिया है। अगर आपने सिर्फ वन लिख रखा है तो एक से ज़्यादा ट्रेड ये एक डायरेक्शन में नहीं लेगा। सपोज आप लॉन्ग डायरेक्शन में जा रहे हो तो लॉन्ग डायरेक्शन में हमेशा एक ही ट्रेड ओपन रहेगा, लेकिन आपने यहाँ से एक से ज़्यादा मेंशन कर दिया, सपोज दो मेंशन कर दिया, तो आप एक डायरेक्शन में दो ट्रेड ले सकते हो, ठीक है ना। ये पैरामीटर का वैल्यू भी आप प्रॉपर्टीज टैब में चेंज कर सकते हो, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, यहाँ पे हमने सबसे पहले यूजर से चार इनपुट लिया है, यहाँ से यहाँ तक। और क्या क्या ले रहे हैं यूजर से, तो राइजिंग यानी लगातार कितने कैंडल राइज कर रहा हो, तीन कैंडल यानी थ्री ब्लैक क्रो या थ्री white soldier, ठीक है ना। ये पॉइंट हमने यहाँ पे ले लिया और फॉलिंग के लिए भी वही चीज़ ले लिया, ठीक है ना। अब आपका मन कितना आप कैंडल देखना चाहते हो, तीन देखना चाहते हो, चार देखना चाहते हो, ठीक है ना, तो वो इसे आप चेंज कर सकते हो। थोड़ा सा डायनेमिक मैंने इसे रखने की कोशिश किया है। उसके बाद लॉन्ग स्टॉप परसेंट, यानी अगर लॉन्ग ट्रेड है तो उसका स्टॉप परसेंट आप कितना रखना चाहते हो, बाय डिफॉल्ट फाइव मैंने यहाँ पे दे दिया है, ठीक है ना। ये लॉन्ग स्टॉप परसेंट हो गया। और यहाँ पे मैक्स वैल्यू यानी पाँच से ज़्यादा आप यहाँ पर स्टॉप लॉस ज़्यादा नहीं रख सकते हो, ये चीज़ मेंशन कर दिया और इसको हमने हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, जिससे हमें परसेंट में कन्वर्ट करने में आसानी होगा, ठीक है ना। उसके बाद देखिए ये लॉन्ग स्टॉप हो गया, ये शॉर्ट स्टॉप हो गया। उसके बाद है इज बाय, हम लोग बाय कब करेंगे। अब यहाँ से हमारा पहला कंडीशन स्टार्ट होता है, तो, तो थोड़ा ध्यान से समझना है आपको कि पहला हमने एक वेरिएबल बनाया, ठीक है ना, और यहाँ पे हम लोग चेक कर रहे हैं कि हमारा बाय का कंडीशन सेटिस्फाई कब होगा, ठीक है। देखिए टी ए डॉट राइजिंग ये हमारा बिल्ट इन फंक्शन है। इस फंक्शन को दो चीज़ चाहिए, एक सोर्स चाहिए और एक लेंथ चाहिए। सोर्स में हमने क्लोज पास कर दिया और राइजिंग, तो राइजिंग में हमारा क्या है, यहाँ पे यूजर से हमने ये इनपुट लिया है थ्री, यहाँ पे थ्री है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसका मतलब ये हुआ कि कंटिन्यूअसली क्लोज तीन कैंडल पे इंक्रीज कर रहा हो, यानी ये क्लोज ग्रेटर है अपने प्रीवियस क्लोज से और इसका क्लोज ग्रेटर है इसके क्लोज से यहाँ पे, ठीक है ना, इन तीनों कैंडल पे ये हमारा कंडीशन सेटिस्फाई हुआ। और दूसरा कंडीशन क्या चेक कर रहे हैं, T A dot rising volume, volume भी तीनों कैंडल पे कंटिन्यूअसली राइज कर रहा हो, ठीक है ना। यहाँ पर भी वॉल्यूम देखिए और यहाँ पे वॉल्यूम देखिए और यहाँ पे वॉल्यूम देखिए, ठीक है ना।
ये इसके सामने हो गया, इसका वॉल्यूम ज़्यादा है इससे, इसका वॉल्यूम ज़्यादा है इससे, ठीक है ना, और ये इसका यहाँ पे हो गया, यानी एक दो और तीन, ये तीनों एक कैंडल हो गया और यहाँ पे वॉल्यूम इसका तीनों का हो गया, तीनों राइज कर रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे इसको नहीं ऐड करिएगा, इससे देखते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो दोनों कंडीशन जब मैच कर रहा करेगा तो हम लोग यहाँ पे बोलेंगे बाय कर लो। तो वही चीज़ यहाँ पे हुआ, इस कैंडल पे कंडीशन हमारा फुलफिल हुआ यहाँ पे, और हमने यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल कैंडल के ओपन पे हमने एंट्री बना लिया। तो ये था बाय का। उसी तरह से हमारा है सेल का, इज सेल, तो फॉलिंग हो रहा हो, कंटिन्यूस थ्री कैंडल डाउन हो रहा हो, ठीक है ना, और वॉल्यूम वॉल्यूम लेकिन इंक्रीज कर रहा हो। अगर देखिए अगर कोई मार्केट डाउन जाता है तो डाउन जाने में भी तो वॉल्यूम इंक्रीज करना चाहिए ना, तो वो चीज़ हम लोग यहाँ पर चेक कर रहे हैं। आई होप आपको ये पॉइंट क्लियर होगा। अगर इसमें किसी भी तरह का डाउट है तो आप निश्चित रूप से कमेंट करिएगा, और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप निश्चित रूप से लाइक कर दीजिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट पे हम लोग अब यहाँ पे स्टॉप लॉस डिफाइन कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको देखने को मिलेगा कि स्टॉप लॉस हम लोग किस तरह से फिक्स करते हैं। देखिए स्टॉप लॉस फिक्स करने का मल्टीपल तरीका हो सकता है, परसेंट में आप फिक्स कर सकते हो, कुछ पॉइंट में फिक्स कर सकते हो, यानी दस पॉइंट नीचे आ जाए, बीस पॉइंट नीचे आ जाए, और स्टॉक की वैल्यू के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे पहले क्या चेक कर रहे हैं, if strategy dot position size greater than zero, इससे आपको क्या मिलेगा, ट्रू या फॉल्स मिलेगा। लेकिन ये एक्चुअल में बताता क्या है हमें, देखिए अगर मार्केट है, यहाँ पे हम लोग सिंपल सा ये चेक कर रहे हैं, हमारा ट्रेड जो अभी लास्ट ट्रेड है उसका डायरेक्शन क्या है। अगर यहाँ पे ग्रेटर देन जीरो है मतलब आपने लॉन्ग ट्रेड में एंट्री बना रखा है, यानी आपका लॉन्ग ट्रेड ओपन है, ठीक है ना। तो हम लोग यहाँ पे चेक कर रहे हैं, अगर लॉन्ग ट्रेड ओपन हो यानी strategy position size greater than zero हो, तो हम लोग यहाँ पे लो प्राइस जो होगा वो स्टोर कर रहे हैं। किस तरह से, तो इस कैंडल का जैसे मान लीजिए यहाँ पे आपके पास ए वन कैंडल है, टू कैंडल है, ये करंट थ्री कैंडल है। माउस से मैं सही से प्लॉट नहीं कर पा रहा हूँ, कोई बात नहीं। देखिए यहाँ पे तीन कैंडल है। अगर आपने इस कैंडल पे लॉन्ग ट्रेड लिया, ठीक है ना, इस कैंडल पे, तो आपको इसका बार इंडेक्स मालूम होना चाहिए, तब तो आप इसका लो प्राइस फेच करिएगा, ठीक है ना। सपोज आप करंट पोजीशन पे हो, इससे पहले आने के लिए वन टू थ्री इतना पहले आना पड़ेगा, ठीक है ना। तो वो कैसे आप गेट करोगे, तो यहाँ पे हमारे पास बार इंडेक्स है, यानी ये तो करंट बार इंडेक्स हो गया, बार इंडेक्स से आपको करंट कैंडल का बार इंडेक्स मिल जाएगा, उसमें से हम लोग घटा रहे हैं कितना, जिस इस कैंडल का जो बार इंडेक्स होगा वो। तो इस कैंडल का बार इंडेक्स कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पे हमारे पास बिल्ट इन फंक्शन है, strategy dot open trades dot entry bar index, ठीक है ना। नाम से ही पता चल रहा है ओपन ट्रेड्स का एंट्री बार इंडेक्स क्या है, ठीक है ना। और यहाँ पे हमें ट्रेड नंबर पास करना होता है, तो strategy डॉट ओपन ट्रेड्स ये बिल्ट इन वेरिएबल है, इसमें से आप एक माइनस कर दीजिएगा तो आपको करंट ट्रेड जो ओपन होगा ना वो आपको यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे इसका बार इंडेक्स मिल गया और हमने यहाँ पे हिस्ट्री रेफरेंसिंग किया है। देखो यहाँ पे ब्रैकेट है ना, बिग ब्रैकेट, हमने हिस्ट्री रेफरेंसिंग किया है, यानी इस कैंडल का हमें लो दे दो, और जैसे ही इस कैंडल का लो मिलेगा हमने इस वेरिएबल में स्टोर कर लिया, और और इस लो में से हमने क्या कर दिया, लो का कितना परसेंट, जितना परसेंट हमने स्टॉप लॉस ऊपर यूजर से लिया था, सपोज पाँच परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट जो भी था, ठीक है ना, और उसे हमने टेन हंड्रेड से डिवाइड कर दिया था, तो इसमें सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे तो उतना परसेंट हो जाएगा, उतना परसेंट इसमें से हम लोग माइनस कर देंगे तो हमारा इसके नीचे कहीं पे एक लाइन मिल जाएगा, कुछ कोई प्राइस मिल जाएगा, वो हमारा स्टॉप लॉस होगा लॉन्ग साइड के लिए। उसी तरह से हम लोग शॉर्ट साइड के लिए स्टॉप लॉस फिक्स कर रहे हैं, तो इस बार इसमें हमने हाई में ऐड कर दिया और हाई प्राइस हमने यहाँ पे फेच कर लिया। लेकिन यहाँ पे देखिए state of position size less than zero है, यानी जीरो लेस देन है, यानी निगेटिव में है, तो आपका वो शॉर्ट ट्रेड डायरेक्शन में होगा, यानी स्ट्रेटेजी डॉट शॉर्ट, यानी आप शॉर्ट ट्रेड में हो, ठीक है ना, आपका शॉर्ट ट्रेड ओपन है, इसका मतलब ये हुआ, और उसका बार इंडेक्स आप फेच कर रहे हो, ठीक है ना। इसमें किसी भी तरह का डाउट होगा तो आप निश्चित रूप से मुझे कमेंट करिएगा नीचे, या फिर व्हाट्सएप वगैरह पे यहाँ पे नंबर भी है, इस पर भी आप मैसेज कर सकते हो। कोई भी डाउट होता है तो आप कांटेक्ट करने की कोशिश करिएगा। तो चलिए उसके बाद देखते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या है। यूजर से हम लोग यहाँ पे शॉर्ट के लिए इनपुट ले लिए थे, अब हम लोग प्रॉफिट के लिए इनपुट ले रहे हैं, यानी कितना प्रॉफिट हमें लेना है, कितना प्रॉफिट बुक करना है, ठीक है ना। तो वो चीज़ यहाँ से फिक्स कर रहे हैं। उसी तरह से सेम काम किया हमने, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे माइनस कर रहे थे, या लेकिन यहाँ पे हाई में हमने ऐड कर दिया वो चीज़, और यहाँ पे लो में हमने ऐड कर दिया वो चीज़, ठीक है ना। शॉर्ट प्रॉफिट यानी कितना पे हमें शॉर्ट ट्रेड में प्रॉफिट बुक करना है, यानी जैसे मान लीजिए शॉर्ट ट्रेड में जाके कितने नीचे जाएगा तो हमें प्रॉफिट बुक कर लेना है, तो वो चीज़ हमने यहाँ पे कर लिया, ठीक है ना। तो आई होप ये पॉइंट अब क्लियर होगा। इसी तरह से इसे भी समझ लीजिएगा, दोनों में कोई खास डिफरेंस है नहीं, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, एक्चुअल में ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करना है उन चीज़ों को समझिए। देखिए सबसे पहले हमने क्या किया है यहाँ पे, तो इफ इज बाय, हमारा ऊपर में एक वेरिएबल था जिसमें हमने चेक किया था टी ए डॉट राइजिंग, ठीक है ना, T A dot falling sell के लिए, और वहाँ पे वॉल्यूम कंटिन्यूसली ग्रो कर रहा है या नहीं। अगर वो चीज़ हो तो यहाँ पे आपने को क्या करना है, एक एंट्री बनाना है, I T long direction strategy dot long, long trade के लिए एक एंट्री बना लेना है। एक तो ये अगर वो है तब। दूसरा close greater than short stop, यानी अगर शॉर्ट ट्रेड है और शॉर्ट जैसे मान लीजिए यहाँ पे जा रहा है, आप शॉर्ट ट्रेड में एंट्री कर रहे हो, लेकिन यहाँ पे आपका शॉर्ट का स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया। सिर्फ यहाँ पे हम लोग स्टॉप लॉस ही ट्रिगर नहीं करवा रहे हैं, स्टॉप लॉस ट्रिगर होने के साथ ही एक और यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड में एंट्री ले रहे हैं। वही चीज़ है यहाँ पे, अगर क्लोज ग्रेटर देन हो जाता है शॉर्ट स्टॉप, यहाँ पे सपोज अगर कहीं शॉर्ट का स्टॉप होता, ये जैसे ही ट्रिगर होता तो यहाँ पे हम लोग एक और लॉन्ग ट्रेड ले रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम लोग सिर्फ स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया तो अब वहाँ पे हाथ पे हाथ रे बैठे रहिए, वैसा नहीं करना है। यहाँ पे एक और ट्रेड ले रहे हैं जो लॉन्ग साइड के लिए जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे हम लोग ये चीज़ नहीं चेक कर रहे हैं कि कंटिन्यूसली थ्री कैंडल ग्रो कर रहा है या नहीं, वॉल्यूम ग्रो कर रहा है या नहीं, वो सब कुछ नहीं चेक कर रहे हैं। यहाँ पे सिर्फ हमारा शॉर्ट का स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ, यानी हमारा मार्केट का डायरेक्शन चेंज हो गया और हमने लॉन्ग में एक दूसरा पोजीशन बना दिया।
ठीक है ना। इसका मतलब ये है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। उसी तरह से यहाँ पे सेल के लिए हम लोग चेक करें, इज सेल हो और close less than long stop हो, यानी अगर हमारा इस तरह से ट्रेड चल रहा था, जैसे ओपन हुआ और लेकिन ये आ गया नीचे, यानी हमारा यहाँ पे कहीं लॉन्ग का स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया। तो लॉन्ग का सिर्फ स्टॉप लॉस ट्रिगर होने के बाद हमें कुछ क्या करना है, एक और शॉर्ट ट्रेड में एंट्री ले लेना है। वही चीज़ यहाँ पे कर रहे हैं, क्लोज लेस देन हो जाए लॉन्ग का स्टॉप जहाँ से था उसके नीचे जैसे आया, एक और आप शॉर्ट में एंट्री ले लो, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, एग्जिट करने का कंडीशन बना रहे हैं। If a strategy position size greater than zero हो, यानी अगर हमारा लॉन्ग ट्रेड एक ओपन हो तो उसे एग्जिट करना है, कब, फ्रॉम एंट्री करना है लॉन्ग से, और लिमिट यानी लॉन्ग प्रॉफिट, हमने कुछ प्रॉफिट यहाँ पे मेंशन कर रखा है, ठीक है ना। अगर कहीं यहाँ पे प्रॉफिट बुक करने के लिए आता है तो वहाँ पे आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक करवा दोगे, ठीक है ना, वो यहाँ पे लिमिट में हम लोग मेंशन करते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से हम लोग इन सभी पॉइंट को देख रहे हैं। तो देखिए आगे का पॉइंट क्या है वो चीज़ हम लोग देख लेते हैं, एक सेकेंड दीजिएगा मुझे। ओके, हाँ, इसमें बस इतना सा ही पॉइंट है कि हमने यहाँ पे क्या किया, strategy position size less than, अब यहाँ पे शॉर्ट ट्रेड को एग्जीक्यूट कर रहे हैं, शॉर्ट ट्रेड का प्रॉफिट बुक कर रहे हैं किस तरह से। तो यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पे क्या किया, लिमिट यहाँ पर भी मेंशन कर दिया, और ये सब, ये सब क्या है हमारा वेरिएबल है, खुद का डिफाइन किया हुआ वेरिएबल है, ये सब प्रीवियस स्लाइड में दिखाया था किस तरह से हम लोगों ने इसे बनाया। और इसका कंप्लीट कोड आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिल जाएगा, और वो मेरे एक, अम, Pro Trading Art का tradingview अकाउंट है वहाँ पे भी मैं अपलोड किया गया है, ठीक है ना। उसी का लिंक मैं मेंशन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से कॉपी भी कर सकते हो, और अच्छा लगेगा तो आप वहाँ पे लाइक भी कर दीजिएगा उसे, ठीक है ना, और आप डायरेक्ट उसे यूज भी कर सकते हो। तो I hope video आपको कम्प्लीटली यूजफुल रहा होगा। ऐसा है तो आप निश्चित रूप से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो thanks for watching.